हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन हम लोगों ने देखा बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट हम लोगों को बाज़ार में यहाँ पे देखने को मिली है। मतलब बहुत ही लंबे टाइम के बाद इतनी बड़ी गिरावट हम लोग को देखने को मिली एंड जहाँ पे बाजार के रिकवरी के चांसेस भी बहुत ही कम नज़र यहाँ पे आ रहे थे। मतलब बीच बीच में बाजार रिकवर कर लेता है बट वैसे भी कोई चीज़ें नहीं थी। मैक्सिमम हम लोग को यहाँ पे जो बेयर्स थे या फिर हम लोग कह सकते हैं जितनी हो सकी बिकवाली हम लोग को यहाँ पे देखने को लगातार मिल रही थी। तो ऑब्वियसली आप सभी लोग पता है छोटे मोटे गिरावट हो जाती है, करेक्शन हो जाते हैं, तब रीज़न भी छोटे मोटे रहते हैं। अभी ऐसी कोई बड़ी गिरावट होती है तो उसके पीछे जेन्युइनली कोई रीजंस होते हैं। सो वही फिलहाल हम लोग को यहाँ पे इस वीडियो में देखने हैं, राइट। एंड जैसे मैं हमेशा कहता हूँ दोस्तों, बड़े रीजंस रहते हैं बट उसी के साथ साथ छोटे रीजंस भी उसके साथ आके अटैच हो जाते हैं। तो मेजर रीज़न कौन से वो भी देखना है, उसी के साथ साथ छोटे मोटे रीजंस भी रहेंगे, उसको भी अगर हम लोग चाहे तो यहाँ पे कवर कर लेंगे। तो एक काम कर लेते हैं, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा कि किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड सबसे खास बात, कल STOCK MARKET CLASSES इस चैनल के ऊपर साढ़े दस बजे एक ज़बरदस्त वीडियो अपलोड होने वाला है। लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके रख लेना, कल का वीडियो मिस मत कर लेना। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले तो फॉर्मेलिटीज ऑब्वियसली sensex की बात करें तो आप लगभग चार परसेंट भी पकड़ के चल सकते हो। यस, ये बहुत बड़ी गिरावट है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, आप चार्ट पैटर्न भी देख सकते हो, कोई रिकवरी वाली चीज़ें हम लोग को ज़्यादा देखने को नहीं मिली। गिरावट हुई, बाद में थोड़े से साइडवेज एंड then again गिरावट। आखिर के आधे घंटे में भी मैं यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहा था स्टॉक्स नीचे ही जा रहे थे, मतलब इतनी ज़बरदस्त हम लोगों को यहाँ पे बिकवाली देखने को मिल रही थी। nifty फिफ्टी भी सेम परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, समवेयर अराउंड थ्री पौने चार परसेंट आप लोग कह सकते हैं, पाँच सौ पॉइंट की गिरावट, बहुत समय के बाद ज़बरदस्त गिरावट हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड जैसे आप लोगों ने देखा होगा कल का वीडियो भी, कल का किस कौन सा आखिरी वीडियो भी, तो वहाँ पे एक छोटा सा संकेत हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा था। हाँ, ऑब्वियसली इतनी बड़ी गिरावट होगी इससे रिलेटेड तो डाउट था, बट जैसे आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा, जैसे हमेशा मैं आपको बताता हूँ कि अमेरिकन बाजार, इसको एक बार आप लोगों ने ऑब्जर्व करना होता है। सो अमेरिकन बाजार की क्लोजिंग ही अगर आप देखोगे तो ज़बरदस्त यहाँ पे गिरावट वाली ही थी, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ पॉइंट्स की गिरावट थी। अमेरिकन बाजार DOW JONES आप सभी लोग पता है उसका जो रिएक्शन होता है यूजुअली पूरे दुनिया के मार्केट के ऊपर। वापस कहना चाहूँगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर हमें इंडियन मार्केट अमेरिकन बाजार को ही फॉलो करता है, ऐसी कोई बात नहीं, पूरे दुनिया के मार्केट फॉलो करते हैं। एंड आज आप लोगों ने देखा होगा पूरे दुनिया के मार्केट में हम लोगों को प्रेशर देखने को मिला। सो मेजर रीजन अगर यहाँ पे पकड़ना है तो इस वक्त मैं दोस्तों डेफिनेटली कहना चाहूँगा यूएस के मार्केट, ये सबसे बड़ा रीज़न है। अभी यूएस के मार्केट रीज़न है तो यूएस के मार्केट गिरने के पीछे भी कुछ ना वजह रहेगी, तो वही अभी फिलहाल हम लोग को यहाँ पे देखनी है। सो दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये देखिए, ये है वर्ल्ड के जो मेजर इंडाइसिस, उसको भी अगर आप लोग यहाँ पे एक बार चेकआउट कर लोगे तो जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, हम लोग नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। तो ये देखिए यूरोपियन मार्केट्स की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सो 1.86% down, डैक्स की बात करें तो वो भी आप देख सकते हो, उसी के साथ साथ यहाँ पे भी 1.35% की गिरावट, ये देखिए, मतलब यहाँ पे भी 1% से ज़्यादा की गिरावट है हम लोग को यूरोपियन बाजार में भी देखने को मिल रही है एंड बाकी के भी आप लोग यहाँ पे चेक करोगे तो गिरावट देखने को मिल रही है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं यूएस मार्केट में ज़बरदस्त प्रेशर देखने को मिला एंड उसका इंपैक्ट पूरे दुनिया के मार्केट में हुआ है, जिसमें इंडिया भी हम लोग को शामिल होते हुए देखने को मिला है। प्लस एशियन मार्केट्स भी आप लोगों ने देखे होंगे, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ DOW JONES के साथ साथ एसजीएक्स भी आप लोगों ने जरूर देखना होता है, वो भी अगर आप लोगों ने देखा होगा तो डेफिनेटली वहाँ से संकेत क्लियर मिल रहे थे कि आज के दिन अच्छा खासा प्रेशर यहाँ पे बाजार पे हो सकता है। ये सारी चीज़ें देखा जाए तो एक ट्रेडर के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, बट स्टिल स्टडी करने के लिए ये सारी चीज़ों का अपडेट आप लोगों के पास होना चाहिए। सो दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि यूएस मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा चल रहा है, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है बॉन्ड यील्ड लगातार यहाँ पे बढ़ रहे हैं। उस दिन भी मैंने वीडियो कवर किया था, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे सर आपने बॉन्ड यील्ड का रीज़न क्यों नहीं कवर किया। देखा जाए तो बॉन्ड यील्ड उस वक्त भी अगर हम लोग देखा जाए तो मेजर रीज़न ज़रूर था, बट उस वक्त अगर आप लोग देखते तो दुनिया के बाजार पे कोई इंपैक्ट नहीं था, ना तो यूएस मार्केट में भी कोई इंपैक्ट नहीं था, सिर्फ इंडियन मार्केट में इंपैक्ट देखने को मिला था। इसीलिए हम लोगों ने कोविड से रिलेटेड रीजन से रिलेटेड बातें बोली थी, राइट। बट अभी अगर हम लोग बात करें, मैंने उस वक्त भी कमेंट करके बताया था आप लोगों को कि बॉन्ड यील्ड से रिलेटेड जब इश्यूज बहुत बड़े पैमाने के ऊपर देखने को मिलेंगे तब अमेरिकन बाजार गिरेंगे, उसी के साथ साथ दुनिया के मार्केट में प्रेशर आएगा एंड इंडियन मार्केट में प्रेशर आएगा, तब हम लोग इन सारी चीज़ों को डिटेल में स्टडी करेंगे। सो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं बॉन्ड यील्ड लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। यील्ड मतलब आप परसेंटेज पकड़ लेना, रिटर्न्स पकड़ लेना। डिविडेंड यील्ड आपने सुना होगा, dividend divide by market price per share. तो सिमिलर रेट बॉन्ड यील्ड मतलब क्या, सो जो इंटरेस्ट रहता है बॉन्ड का डिवाइड बाय बॉन्ड का जो प्राइस है, बॉन्ड का प्राइस है फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहता है। सो ये जितना कम होगा आप लोगों को पता है यील्ड बढ़ते चला जाएगा। सो इससे होता क्या है, बहुत ही सिंपल है, आप सभी लोगों को पता है जो बड़े इन्वेस्टर रहते हैं ना, जिनके पास अरबों खरबों का पैसा रहता है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर आप बोल सकते हो, राइट। तो यहाँ पे इक्विटी मार्केट होता है एंड उसी के साथ साथ डेप्ट का मार्केट, मतलब बॉन्ड का ही आप लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। इक्विटी मार्केट बहुत ही अच्छा खासा ऑलरेडी यहाँ पे भाग चुका है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड जब भी बॉन्ड की या फिर डेप्ट मार्केट की यहाँ पे हम लोग अगर बात करें तो वहाँ पे वो क्या कर लेते हैं, शिफ्ट कर लेते हैं अपना पैसा, जब वो ज़बरदस्त अट्रैक्टिव लेवल पे देखने को मिल जाता है, राइट। एंड देखा जाए तो कंपैरेटिवली थोड़ा सा, थोड़ा सा अगर देखा जाए तो इक्विटी से भी थोड़ा सा वो कम रिस्क होता है, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं। मैं वापस कह रहा हूँ रिस्क तो हर जगह पे इन्वॉल्व रहती है, बट ये हम लोग यहाँ पे चीज़ ज़रूर बोल सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि इक्विटी में अगर आपको पंद्रह रुपये मिलता है, राइट, एंड अगर बॉन्ड की अगर हम लोग बात करें यील्ड बढ़ बढ़कर बढ़ बढ़कर पहले दस थी, ग्यारह, ऐसे ही एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, राइट, एंड ये अभी उसके भी ऊपर यहाँ पे निकलना शुरू है, तो डेफिनेटली लोग इक्विटी से निकाल के बॉन्ड में जाना शुरू ऑलरेडी यहाँ पे हो चुके होंगे। जिस टाइप के हम लोगों को यहाँ पे संकेत देखने को मिल रहे हैं तो उसी तरीके से हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। सो बॉन्ड यील्ड लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। एंड सबसे मेन और एक रीज़न अगर हम लोग यहाँ पे देखें फेडरल रिजर्व आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, राइट। उसी से रिलेटेड जो मिस्टर पावेल भी है, उनके भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जो भी यहाँ पे वो बातें करते हैं वो अनसर्टिनिटी बहुत ज़्यादा हम लोग को झलकते हुए देखने को मिल रही है। बॉन्ड यील्ड लगातार वहाँ पे बढ़ रही है, उससे रिलेटेड भी अगर हम लोग बातें करें तो बहुत ही ज़्यादा अनसर्टिनिटी वे में उनके हम लोगों को यहाँ पे रिप्लाईज देखने को मिलते हैं। एंड इसी से रिलेटेड हम लोग के सारी चीज़ें फिलहाल अमेरिकन बाजार में गिरते हुए देखने को मिली। सो अमेरिकन बाजार गिर गया तो डेफिनेटली पूरे दुनिया के मार्केट में भी हम लोग को प्रेशर देखने को मिला है। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें, जैसे मैंने बताया ना कि एक मेन रीज़न तो यही है US market, right. US market में एक ये रीज़न हो गया एंड और एक रीज़न है जो कि हम लोग थोड़ी देर बाद देखेंगे, बट उसी के साथ साथ जैसे ये रीजंस आ जाते हैं बाकी के रीजंस भी इसको आके यहाँ पे चिपक जाते हैं। वैसे अगर हम लोग बात करें fear of foreign fund outflows, आप सभी लोग बताएँ इंडियन मार्केट में फॉरेन इन्वेस्टर्स ने जिस तरीके से पैसा लगाया, तेज़ी उसी के बदौलत हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो डेफिनेटली वो जब पैसा निकालेंगे हम लोग को गिरावट देखने को मिलेगी। तो इसलिए बहुत सारे लोग इसी चीज़ को कैच करने में लगे हुए हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर कब पैसा निकालेंगे। जब वो पैसा निकालेंगे तो डेफिनेटली बाजार में हम लोग को गिरावटें बढ़ते हुए देखने को मिलेंगी। एंड आप सब लोगों को पता है फॉरेन इन्वेस्टर की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, इन, इनके पास तो इतना सारा पैसा रहता है एंड शायद से बॉन्ड यील्ड यहाँ पे हम लोग को जो बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, शायद से वो पैसा अभी इक्विटी से बॉन्ड में यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड ये डर फिलहाल हम लोग को बाजार में देखने को मिल रहा है। सो ये भी एक मेजर रीज़न है जो कि आप लोग देख सकते हैं, राइट, जो कि हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर लिया है। दोस्तों लास्ट जो रीज़न है, जैसे मैंने आपको बताया कि US मार्केट में ही हम लोग को प्रेशर देखने को मिल रहा है, बॉन्ड यील्ड तो रीज़न ज़रूर है, प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि सीरिया पे हम लोगों को यहाँ पे एयर स्ट्राइक होते हुए देखने को मिल रही है। यूएस ने ये एयर स्ट्राइक किया, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। एंड कभी भी अगर यहाँ पे वॉर जैसी सिचुएशन या फिर कोई भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो बाजार को हमेशा रीज़न मिल ही जाता है। सर क्या ऐसा होता है? आप चाहो तो खुद हमारे इंडिया का ही एग्जाम्पल ले लो, सब कुछ नॉर्मल था, सडनली इंडिया चाइना बॉर्डर के ऊपर हम लोग को प्रेशर देखने को मिला था एंड तभी भी हम लोग को हज़ार प्लस पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी, राइट। तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती है जो बाजार में, ये सारी चीज़ें ट्रेडर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि उनके पोजीशंस रहते हैं, राइट, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हैं। इन्वेस्टर्स की अगर हम लोग बात करें तो इन्वेस्टर के लिए हर एक गिरावट एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी ही लेके चली आ जाती है। सो आज के रीज़न की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जो बाजार बहुत ही बड़े पैमाने के ऊपर गिरा है, उसका सबसे मेन रीज़न तो अमेरिकन बाजार ही यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रहा है। एंड अमेरिकन बाजार क्यों गिरा, तो बॉन्ड यील्ड का तो कारण जरूर है, प्लस उसी के साथ साथ एयर स्ट्राइक भी अगर आप चाहो तो इस रीज़न को भी आप कंसिडर कर सकते हो। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।